हे गाइस वेलकम बैक आवर चैनल सखीव कॉर्नर स्वागत है आपका हमारे चैनल में आज हम इस वीडियो में एक उबटन लेके आये हैं जो आपके स्किन को प्राइड और ग्लोइंग बनाने में हेल्प करेगा यह बहुत ही असरदार उबटन है इसके लिए हमें बाहर से चीज़े लाने की जरूरत नहीं है हम इस उप्टन को बनाने के लिए अपने घर में से ही समानों का इस्तमाल करके इसे बहुती बेनेफिट वाला उप्टन तयार करेंगे जो आपके स्किन के लिए बहुती अच्छा होगा इसके लिए हमें चाहिए हल्दी, बेसन, ओर्ट्स और चावल इन सब को हम अच्छे से अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो कोई बात में आप घर में ही चावल को बस मिक्सी में पीस करके उसको पौडर बना सकते हैं और यहाँ पर मैंने लिया है बेसन, यहाँ पर मैंने तीन बड़े चमच बेसन और तीन बड़े चमच चावल का आटा और तीन बड़े चमच ओट्स और हल्दी लिया है अब हम एक बाउल में इन सारे चीजों को मिला करके अपना उतन तयार करेंगे चावल में कई ऐसे पोसक तत्व होते हैं जो हमारे स्किन को लाइट करने में मदद करते हैं आपको इन सारे चीजों को नियमित रूप से अगर आप अपने बॉड़ी पे लगाएंगे तब ही आपको असर दिखेगा इसे आप रूप नहाने से पहले इस उगड़न को लगागे दसमर छोड़ दिजिए फिर उसके बाद आप नहा सकते हैं या आपकी तवचा को एकसफलियोट करने में मदद करता है और मृत्य तवचा को निकालने में मदद करेगा बेशन तवचा को निकालता है और एंटी एजिंग की समस्या को भी दूर करता है अगर आपको टैनिंग की समस्या है तो उसे भी यह कम करने में मदद करता है हमारा यहां पर मैं आपको दिखाती हूँ कैसे आपको बनाना है इसका पेस्ट इस उप्टन पाउडर का आपको लेना है आप जितने आपको जितनी जरूरत हो उसी सबसे आप इस पाउडर को ले ले और यहां पर मैं दूद मिला रही हूँ आप दूद भी मिला सकते हैं में पेश्ट बना लें और इस पेश्ट को आप अपने पूरी बॉड़ी पे जहरे पे भी लगा सकते हो और इसे दस से पंदर मण तक रहने दें फिर उसके बाद नहा लें और इसे प्रेश्ट को मुलाइम बनाता है और ग्लोइंग देता है तो ओर्ट के बेनेफिट्स भी आपको पता ही है और हल्दी में भी एंटी बैक्टिरियर गुर्ण होते हैं जो हमारी तवचा को हल्दी रखने में मदद करेगी तो प्लीज यह जरूर आप ट्राइ करिएग होमेड उप्टन है इसकी रेस्पी भी इजी है आपको सब कुछ घर पे मिल जाएगा और यह बहुत ही ज्यादा आपको हेल्प करेगी आपके स्किन को ब्लोग लाने में और अगर आपके स्किन धार्क हो रही है तो उसमें भी आपकी बहुत ही हेल्प करेगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा थैंक यू